आज की कड़ी में हम गांधिवादी स्वाधीनता सेनानी गंगाधर राव बालकृष्ण देशपांडे का स्मारण कर रहे हैं। आरंभ में सामाजिक सुधार में अधिक रूची रखते थे। बाद में स्वतंतरता आंदोलन की तरफ वे तब प्रेरित हुए जब उनकी मुलाकात लोकमाने बाल गंगाधर तिलक से हुई। उन्हें करनाटक के खादी भगीरत भी कहा जाता है क्योंकि वो खादी आंदोलन के बारे में जागरूपता फैलाने के लिए गाउं गाउं गये। गंगाधर राव के नित्रत्व के कारण बेल गाउं के निवासियों ने 1942 में भारत छुडो आंदोलन में बड़े उत्साह से भाग लिया। हम आज मुतुलक्षमी रेड़ी को भी याद कर रही हैं। उनका जन्म 30 जुलाई 1886 को पुदु कोटेई रियासत में हुआ था जिसे अब तमिलनाडु कहा जाता है। बहु मुखी व्यक्तित्व की धनी मुतुलक्षमी रेड़ी कई मामलों में आगे रही। वे देश की पहली महिला डॉक्टरों में शामिल थी। सामाजिक मुद्दों के संबंध में कार्यकर्ता के रूप में अधिक चर्चित है। मुतुलक्षमी के पिता ऐस नारायन स्वामी अयर महराजा कॉलिज के प्राचार्य थे। वे मुतुलक्षमी की मां देवदासी चंद्रामल के साथ विवाह के कारण अपने परिवार से बहिश्कृत थे। मुतुलक्षमी को अपने ननिहाल से विशेश लगाव था और ननिहाल से इसी निकटता ने उन्हें देवदासी समुदाय और उसकी समस्याओं का बोध कराया। नारायन स्वामी अयर ने परंपरा तोड़ी और मुतुलक्षमी को विद्याले भेजा। जब मुतुलक्षमी ने मैट्रिक परिक्षा उत्तीर्ण की तो उन्होंने महराजा कॉलेज में प्रवेश के लिए आवेदन किया। लेकिन उनके आवेदन का विरोध किया गया क्योंकि अधिकारियों के मुताबे किस से कॉलेज का माहौल खराब हो जाता। लेकिन पुदु कोट्टे के महराजा ने उन आपत्यों को अस्विकार कर दिया और मुतुलक्षमी को कॉलेज में प्रवेश दे दिया। उन मूलन अधिनियम के नाम से जाना गया। उस विधेक को कानून बनने में पंद्रा से अधिक वर्ष लग गये। मुतुलक्षमी रेड़ी जीवन भर महिलाओं के सशक्ति करण के लिए काम करती रही। 22 जुलाई 1968 को उनका निधन हो गया। भारत की इस महान बेठी को शत शत नमन। हुआ हुआ है